इस अध्याय में हमने जो कुछ भी अध्ययन किया है, आइए उसका सारांश देखते हैं। हमने ऊतक के बारे में पढ़ा था। ऊतक दो प्रकार के होते हैं, पादप ऊतक और जंतु ऊतक। पादप ऊतक में हमने पढ़ा पादप ऊतक विभज्योतक होते हैं, वे शीर्षस्थ, अंतर्विष्ट और पार्श्व होते हैं। और हमने पढ़ा स्थायी ऊतक, वे होते हैं सरल ऊतक, जिसमें हमने पढ़ा पेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। और फिर हमने पढ़ा जटिल ऊतक, वे होते हैं जाइलम और फ्लोएम। और फिर हमने जंतु ऊतक के बारे में पढ़ा था। जंतु ऊतक में हमने पहला पढ़ा एपिथेलियम ऊतक, जिसके प्रकार हैं शल्की, घनाकार, स्तंभ कसर। और दूसरा हमने पढ़ा संयोजी ऊतक, जिसके प्रकार हैं रक्त, अस्थि, स्नायु, कण्डरा और उपास्थि। तीसरा हमने पढ़ा पेशीय ऊतक, जिसके प्रकार हैं कंकाल, चिकनी, कार्डिक। और चौथा और आखिरी हमने पढ़ा तंत्रिका ऊतक।